Welcome back to another video of Koshin 4u. I hope guys आप सभी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज आप सभी के लिए बहुत सारी लिटरली बहुत सारी खुशखबरी आ चुकी है pi network की तरफ से। So finally guys Pi network ने एज अ मैन एंड डेट्स को रिलीज कर दिया गया है और पूरे इंटरनेशनल लेवल पे हर एक कंट्री के बिहाफ पे डेट्स को रिलीज कर दिया गया है, जिसमें कुछ कंट्री के लिस्टेड नेम्स हैं, जिसमें कि इंडिया भी है, चाइना है और बहुत सी अलग कंट्रीज हैं, जो आज की इस वाली वीडियो के अंदर आपको पता चलने वाला है कि एक्चुअल डेट क्या है मैनेंट की। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनकी केवाईसीज को कंप्लीट कर दिया गया है बट उनका मैनेंट जो ट्रांसफरेबल होता है वो नहीं हो पा रहा, उसमें कुछ प्रॉब्लम्स आ रही है, वो क्यों हो रहा है वो भी आपको पता चलेगा। और जिनकी केवाईसीज अभी तक कंप्लीट नहीं हुई तो उनको अभी क्या करना है, क्या प्रोसीजर है और pi network उसके लिए क्या कर रहा है वो आपको पता चलेगा। और एक सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस, pi का जो इंटरनेशनल लेवल पे एक बहुत बड़ा वैल्यूएशन बढ़ गया है, जिसमें कि इंटरनेशनल जो बैंक्स हैं वो pi network को as a crypto currency accept कर रहे हैं और वहाँ पे आपको टू परसेंट का इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा। तो ये सब क्या है आज की वीडियो के अंदर आपको प्रॉपर डिटेल में पता लगने वाला है। और उसके साथ साथ बहुत सारे सरप्राइजिंग अपडेट्स हैं जो आपको वीडियो के बीच में या एंडिंग में देखने को मिलेगा। सो गाइस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखना, बीच में बिल्कुल भी स्किप मत करना। ये वीडियो बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है आप सभी के लिए। और एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, आप सभी अगर कोई नया है चैनल पे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को आप ऑल पे ज़रूर दबा दें अपकमिंग pi के अपडेट्स के लिए। सो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला गाइज यहाँ पे अपडेट आ चुका है जो कि इंडिविजुअल एज अ बेस की बात कर रहा है। यहाँ पे लिखा है Pi undoubtedly spontaneously amongst the peoples and anyone has the right to choose and give up. For Pi network, the contribution of an individual lies in the accumulation of a single member base. तो यहाँ पे ऐसा सिस्टम है कि आप सिंगल भी जैसे नॉर्मल माइनिंग करते हो कर सकते हो और इसके अंदर जो कंट्रीब्यूशन है वो बहुत ही नेक्स्ट लेवल पे होने वाला है। और इस चीज़ के लिए आप सभी को पता है हर एक कंट्री के, I mean India हो गया, चाइना हो गया, नाइजीरिया हो गया और भी डिफरेंट कंट्रीज़ है, हर जगह का इन्वॉल्वेशन हो चुका है pi के साथ। क्योंकि इसका जो फ़ैन बेस की बात कर लो, पायनियर बेस की बात कर लो, इसके सर्विसेज की बात कर लो, हर एक जगह पे अभी के टाइम में एज अ डिलीवर हो रही है। ओके एंड चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। गाइस नेक्स्ट अपडेट बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी के टाइम में pi network की जो पेमेंट्स है एज अ क्रिप्टो पेमेंट्स वो मार्केट में बूम मचा रही है। गाइस बहुत ही नेक्स्ट लेवल परफॉर्म कर रही है। यहाँ पे लिखा है shops that accept Pi network payments will be booming, the popularity of crypto currency accept Will skyrocket incrementally in the next few years. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि pi network की जो पेमेंट्स है वो किस तरीके से बढ़ रही हैं और फ्यूचर में बहुत ज़्यादा मार्केट में बूम आने वाला है Pi network as a crypto currency को लेके। क्यों गाइज, यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे pi network प्रॉपर लोगोज लगा रखे हैं और हर जगह पाई के पोस्टर्स लगा रखे हैं और यहाँ पे हर एक जगह पे पाई के कॉइन्स को और पाई के हर एक एक्टिविटीज़ को परफॉर्म किया जा रहा है। यहाँ पे एक नॉर्मल छोटा सा शोरूम टाइप का है और यहाँ पे दूसरी शॉप्स है, यहाँ पे दूसरे रेस्टोरेंट्स हैं। इन सभी जगहों पे पाई की पेमेंट्स को एक्सेप्ट किया जा रहा है। और आज की वीडियो के अंदर आपको एक प्रॉपर एक लोकेशन पता चलेगी कहाँ कहाँ पे पाई की पेमेंट्स को एक्सेप्ट किया जा रहा है और वो उसमें प्रॉपर डिटेल्स है, ठीक है। तो वो भी आज की वीडियो के अंदर आपको पता लगने वाला है। एंड गाइज यहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको as a Pi mainnet transfer नहीं हो पा रहा। तो यहाँ पे बोला है my Pi mainnet is not transfer to my wallet after completion of KYC. तो एक आदमी है जिन्होंने केवाईसी कंप्लीट कर ली है बट उनका पाई मैनेट ट्रांसफरेबल में प्रॉब्लम आ रहा है। तो pi network के ऑफिशियल ने क्या बोला है, after KYC you need to wait more than fourteen days for the mapping time, once completed your Pi will enter your wallet. So basically यहाँ पे ये सिस्टम है कि जैसे ही आपकी केवाईसी कंप्लीट होती है तो आपको सिर्फ और सिर्फ चौदह दिन के आसपास का वेट करना है। उसके बाद वो मैपिंग कंप्लीट हो जाएगी। उस मैपिंग के बाद जो आपके पाई जो होगा ऑटोमेटिकली आपके वॉलेट के अंदर ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आप इस चीज़ के लिए टेंशन ना लें कि मेरा ट्रांसफ़र क्यों नहीं हो रहा, ठीक है। एंड गाइस यहाँ पे चलते हैं दूसरे अपडेट की तरफ। यहाँ पे लिखा है hello P P C T has not publicity disclose the main network information, if you hear the voice for other informal channels this is probably false news. So basically यहाँ पे कुछ चीज़ें बताई जा रही है जो कि पब्लिकली बहुत सारी चीज़ों को pi network डिस्क्लोज नहीं कर रहा अभी के टाइम में, क्योंकि अभी क्या है pi network कुछ प्लानिंग्स कर रहा है जिस वजह से प्रॉपरली सारी चीज़ें डिस्क्लोज नहीं कर रहा। अभी मेजरली जो डिस्क्लोजन हो रहा है वो के वाई सीज़ को लेके हो रहा है, मैनेट्स को लेके हो रहा है, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट अभी टारगेट चीज़ें बनी हुई है और के वाई सी सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट अभी बना पड़ा है। तो यहाँ पे कुछ लोग ऐसे हैं जो कॉमेंट कर रहे हैं I am still having K Y C problems, और यहाँ पे लिखा है KYC is a long work, PTC is already solving and expanding the scope of KYC. If you have questions about KYC, you can visit the, uh, this link to explain your situation. तो यहाँ पे सिस्टम ऐसा है कि अभी के टाइम में ये एक कोई सिंगल कंट्री की बात नहीं कर रहा, यहाँ पे जैसे इंडिया के लोग हैं या अदर कंट्रीज़ के लोग हैं, सभी को एज अ प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ रही है केवाईसी को लेके। तो यहाँ पे एक ऑफिशियल लिंक बना रखा है जिसमें कि आप उसमें क्लिक करके जैसे ही मान लो आपको किस टाइप की प्रॉब्लम आ रही है, किसी किसी का मतलब फॉर्म फिल नहीं हो रहा, किसी में कुछ टाइप नहीं हो रहा, किसी में कुछ प्रॉब्लम्स आ रही है, तो जो आपकी प्रॉब्लम्स अभी फेस हो रही है वो इस वाले जो लिंक है, ऑफिशियल लिंक है, मैं दे दूँगा डिस्क्रिप्शन वगैरह में, तो इस पे जाके आप सिंपली जाके अपनी प्रॉब्लम्स को वहाँ पे फिल कर सकते हो और then उसके बाद आपकी उस चीज़ को देखा जाएगा और एंड उसके बाद प्रॉपर उस चीज़ को सॉल्व कर दिया जाएगा। क्योंकि गाइस अभी के टाइम में के वाई सीज़ के अंदर थोड़े बग्स देखने को आ रहे हैं, जिसमें कि आप सभी को मैंने बताया था जो फेक अकाउंट्स हैं और जो रियल अकाउंट्स हैं, इन दोनों में आइडेंटिफाई करने में टाइम लग रहा है, जिस वजह से ऐसा होना आई मीन सिचुएशंस फेस करनी पड़ रही है। ओके एंड गाइस चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। ये जो अपडेट है यहाँ पे लिखा है I was brainwashed by the Pi Network songs by a Korean pioneers, I am still looping it's now seven time. So basically अभी के टाइम में ये जो pi network का एक सॉन्ग वगैरह भी बन चुका है, जो कि कोरियन पाइनियर्स इस चीज़ को रिलीज़ कर रहे हैं, जो कि pi network के प्रमोशंस के लिए। तो ये एक बेस्ट चीज़ हो सकती है, मतलब लोगों के लिए भी एक मतलब सिंपली सॉन्ग के थ्रू भी आप उस चीज़ को समझ सकते हो। अगर आपको लगता है कि हाँ यार मेरे लिए ठीक है, ये मेरे लिए इसका फ्यूचर है, देन आप उसके साथ जुड़ो। अगर आपको लगता है कि नहीं मेरे लिए ठीक नहीं है, तो सिंपली आप मत जुड़ो, क्योंकि आपको पता है ना कि मेरे लिए बेटर क्या है, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे देखनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे एक नया सॉन्ग भी रिलीज़ वगैरह हो चुका है, और आ, अच्छा लगे तो आप भी यूट्यूब पे सर्च करके या कहीं भी सर्च करके आप देख सकते हो उसको। एंड यहाँ पे नाइकोलस ने बोला है, so the far of Pi core teams plan for KYC of underage childrens is that their legal uh, guardians must agree to their KYC. In the next period of time, PTC needs to establish a special interface for children and their parents to KYC. तो यहाँ पे बात की जा रही है बहुत इंपॉर्टेंट कि जो KYC है वो चिल्ड्रंस की बात भी कर रहे हैं और पेरेंट्स की बात भी कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या है कि pi के जो पाइनियर्स हैं अभी के टाइम में, जो यूएस की बात करें, इंडिया की बात करें, तो अभी जो नई जनरेशन है सिक्सटीन ईयर्स की, फिफ्टीन ईयर्स की, एट, अंडर एटीन की बात कर रहा हूँ मैं, तो वो सब भी अब क्यूरियोसिटी कर चुके हैं कि हमें अब एज अ क्रिप्टो करेंसी के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है, नई क्रिप्टो को माइनिंग करना है, मैनेंट का मतलब परचेज करना है, मतलब एक्स वाई जेड सारी चीज़ें अब सोच रहे हैं वो लोग। तो उन सभी के बारे में भी एज अ pi के जो सीईओ है मिस्टर नाइकोलस, वो सोच रहे हैं कैसे इन सभी को एज अ एक प्रॉपर स्पेशल ट्रीट किया जाए जिसमें कि सभी लोग इजीली इसके अंदर एंटर कर सके। तो ये बहुत बेस्ट चीज़ होने वाली है। एंड गाइस चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ बताया जा रहा है what kind of apps do you want to see in build of our 2023 hackathons. तो यहाँ पे सिंपली बताया जा रहा है कि 2023 के अंदर जो नाइकोलस एप्लीकेशंस बनवाना चाहते हैं यूएस के अंदर, तो वो आप किस टाइप की एप्लीकेशन चाहते हो। तो यहाँ पे लोगों ने लिखा है I need KYC soon, तो ये KYC के लिए मतलब चाहिए इनको एप्लीकेशंस, तो बट KYC का तो कंप्लीट ही कर रहे हैं। और यहाँ पे लिखा है कि बेसिकली वेरिफिकेशन के लिए चाहिए एप्लीकेशंस चाहिए, ऑनलाइन लोकल इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस के लिए चाहिए, और अलग अलग टाइप की जो एप्लीकेशन है आप भी यहाँ पे लिख सकते हो, और जिसकी ज़्यादा वोटिंग रहेगी उस चीज़ को एक्सेप्ट किया जाएगा। ओके, और यहाँ पे जो नेक्स्ट अपडेट है यहाँ पे लिखा है Pi browser should have a Book marking system. So basically Pi browser के अंदर कुछ अलग अलग सिस्टम्स को लाया जाएगा जो आपके बिहाफ पे होंगे, आपके हेल्पफुल तरीके से होंगे। If you have a better idea please post your suggestion in the main screen. तो अगर आपके पास कुछ बेटर ऑप्शंस हैं तो आप वहाँ पे ईजिली पोस्ट कर सकते हो, जिससे कि लोगों को पता चले और आपका आइडिया अच्छा लगा तो उसको एक्सेप्ट किया जाएगा और आपको अप्रिशिएशन भी मिलेगा। तो गाइज़ ये बहुत अच्छी चीज़ है। एंड गाइज़ चलते हैं और बहुत सारे एक्साइटिंग अपडेट्स की तरफ, जिस चीज़ के लिए आप अभी तक वेट कर रहे थे। तो गाइज़ यहाँ पे जस्ट लोड होने का इसका वेट करते हैं। आ, तो गाइज़ यहाँ पे लोड हो चुका है। यहाँ पे आप अपडेट देख सकते हो कि pi network की जो एज अ मर्चेंट्स हैं वो आ चुके हैं साउथ कोरिया का। यहाँ पे देखो Pi merchant spot in South Korea now open, Pi restaurant in South Korea accept Pi payments. तो यहाँ पे देखो अभी की ये हाल फिलहाल की फ़ोटो है। यहाँ के अंदर आप यहाँ पे प्रॉपर लोगो देख सकते हो, प्रॉपर प्रमोशंस हो रहे हैं। यहाँ पे पाई पेमेंट्स को एक्सेप्ट किया जा रहा है और यहाँ पे ये कुछ फोटोज़ है कोरिया की। और कोरिया के अंदर ही, साउथ कोरिया के अंदर अभी सॉन्ग भी क्रिएट किया गया है और यहाँ पे रेस्टोरेंट भी ओपन कर दिया गया है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और उसके साथ साथ guys Pi merchant spot in Vietnam, अभी के टाइम में जो pi network के मर्चेंट्स हैं, मतलब जितने भी फ्रेंचाइजिंग की बात कर लो, जितने भी अलग अलग कंट्रीज़ हैं उसके अंदर पाई के जो डिफरेंट डिफरेंट शॉप्स हैं वो ओपन किए जा रहे हैं, ठीक है। ये अभी 11 मिनट पहले का अपडेट है और ये 10 मिनट पहले का अपडेट है। यहाँ जो अपडेट है Pi merchant spot in Vietnam, तो ये वियतनाम का है जहाँ पे पाई पेमेंट्स को स्टार्ट किया जा रहा है और यहाँ पे कुछ वैल्यूएशन लिखी है, वन पाई इक्वल्स टू छः हज़ार सात सौ डॉलर्स। तो गाइज पाई का प्राइस कितना एक्सपेक्टेड हो सकता है वो आप कमेंट बॉक्स में बताना। बट पाई का जो प्राइस है एक्चुअली बात की जाए तो इतना अच्छा प्राइस, डिसेंट प्राइस होने वाला है जो आप सभी को बेनिफिशियल हेल्प करे। मैं ज़्यादा हाई प्राइस भी नहीं बोलूँगा, ज़्यादा लो प्राइस भी नहीं बोलूँगा, आपको पता लगेगा जब वो मैनेंट रिलीज़ होगा। तो उस डेट को भी हम कंफर्म करते हैं आज की इस वाली वीडियो के अंदर। थोड़ा सा और पेशेंस रख लो प्लीज़। यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो साउथ कोरिया है वो नंबर वन पे ट्रेंड कर रहा है as a Pi network nodes के अंदर। यहाँ पे आप चार्ट को भी देख सकते हो और यहाँ पे नंबर वन मतलब पंद्रह हज़ार तीन सौ कुछ एज अ नॉट्स हैं जो साउथ कोरिया के अंदर है और इंडिया के अंदर एक सौ बारह नॉट्स हैं जो उन्नीसवें नंबर पे है। तो ये रैंकिंग है, जितने ज़्यादा ज़्यादा एक्टिविटीज़ बढ़ेंगी तो आप अभी देखो जितनी भी हाई डेवलप कंट्रीज़ है, South Korea, China, Japan and United States, तो ये सब कंट्रीज़ के अंदर pi network के जो पाइनियर्स हैं, जो नॉट्स हैं, बहुत हाई मात्रा में बोलो या हाई क्वांटिटी में है। तो गाइस आप सभी अंदाज़ा लगा लो कि जो पाई का वैल्यूएशन या पाई की जो ग्रोथ होने वाली है जब इतनी हाई डेवलप कंट्रीज से हो रही है तो कितना ज़्यादा फ्यूचर में बेनिफिशियल होगा। और इंडिया भी इसके साथ जुड़ा हुआ है और इंडिया के भी बहुत सारे पाइनियर्स हैं और इंडिया की एक्टिविटीज़ भी आप डेली बेसिस पे देखते हो। तो गाइस आप अंदाज़ा लगा लो पाई जो होने वाला है कितना आगे जाने वाला है। ओके एंड गाइस अब बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है जो कि इंटरनेशनल बैंक्स को लेके है, जो कि पाई एज अ crypto currency को लेके है।
यहाँ बताया जा रहा है the Bank of International Settlements has announced a new policy allowing banks to hold 2% of their reserve in cryptocurrencies. Crypto is getting so much base, no kidding. Accumulate as much as uh, pi as possible to get great wealth. तो यहाँ पे बताया जा रहा है अभी के टाइम में जो सबसे ज़्यादा पीक में चल रहा है, पहले शेयर मार्केट चला करता था, अभी के टाइम में एज अ क्रिप्टो करेंसी चल रहा है। और हर कंट्री, इंडिया की बात कर लो, यूएस की बात कर लो, हर एक कंट्री इस चीज़ के एक्सेप्टेशन में है कि हाँ हम इसके साथ मिलके काम करेंगे। और इस चीज़ पे आपको टू परसेंट का रिजर्वेशन देखने को मिलेगा इन अ क्रिप्टो करेंसी। और आप सभी को पता है यहाँ पे साफ साफ लिखा है, कोई मजाक नहीं है, not kidding, accumulate as a much Pi as possible. और पाई जो है उसका जीसीवी जो वैल्यू आएगा उसके बाद आपको पता चलेगा, मतलब जितना हाई वैल्यू पाई का रहने वाला है उसके बिहाफ पे उतना का टू परसेंट आपको यहाँ पे रिजर्वेशन देखने को मिलेगा इन अ क्रिप्टो करेंसीज। तो गाइज ये बहुत नेक्स्ट लेवल चीज़ होने वाली है। ओके, एंड यहाँ पे एज अ एक ओपन मैनेट को लेके अपडेट है, यहाँ पे लिखा है it's sustainable to them in open mainnet close mainnet bartering in seasonal. एक अमाउंट लिखा है जो आप सभी को पता है, ये बहुत पॉपुलर अमाउंट है थ्री लाख फोर्टीन थाउजेंड वाला for adoption in open mainnet. World wide community has accept its by bartering hence will be adopted. तो अभी के टाइम में आप सिंपली देखते हो हर एक कंट्री के अंदर बार्टर सिस्टम को एक्सेप्ट किया जाता है, मतलब जहाँ पे आप सिंपली जाके बाय एंड सेल कर सकते हो। तो इसमें अभी बहुत सारी कंट्रीज जुड़ चुकी हैं, चाहे इंडिया हो चाहे अदर कंट्रीज हो। और यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है, you support the driving force of Pi eighteen. Pi eighteen करके एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे पाई मॉल करके है, जहाँ पे आप विजिट करके बहुत सारी प्रोडक्ट्स को देख सकते हो जो पाई के ऑफिशियल प्रोडक्ट्स हैं। तो यहाँ पे साफ-साफ लिखा है, ये ऑफिशियल अपडेट है। और यहाँ पे लिखा है hundreds of communities exchange ecosystems using Pi coin. अभी के टाइम में बहुत सारे कम्युनिटी, बहुत सारी कंट्रीज़ के लोग इस चीज़ को यूज़ कर रहे हैं। Pi eighteen will be the official upgraded to a new version in two thousand twenty three. दो हज़ार तेईस आते ही जो पाई एटीन मॉल है वो प्रॉपर चेंज हो जाएगा, उसके अंदर बहुत सारी चीज़ों को ऐड कर दिया जाएगा। Thousands of merchants provide high quality goods to pioneers around the world, fly to the moon. और बहुत सारी चीज़ें और इसके अंदर जोड़ दी जाएंगी। जैसे आप यहाँ पे फ्लिपकार्ट, अमेजोन देखते हो, उस टाइप की बहुत सारे प्रोडक्ट्स आपको हर एक कैटेगरी के देखने को मिलेंगे, चाहे एक्सपेंसिव हो चाहे वो कम प्राइस के हो, सभी सभी प्रोडक्ट्स आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगे। ओके गाइस, एंड गाइस आप सभी के साथ चलते हैं नेक्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे अभी आप देख सकते हो कि pi network के जो के वाई सीज़ को लेके मैंने आपको कल ही बताया था कि बहुत सारे ऑप्शंस ऑन कर दिए गए हैं। आधार के, आधार कार्ड के थ्रू भी कर सकते हो, ऑफलाइन भी कर सकते हो, इन पर्सनल वेरिफिकेशन भी कर सकते हो, डिजिटल के वाई सी भी कर सकते हो, वीडियो के वाई सी।
Mobile KYC, central KYC, in different different अलग अलग केवाईसीज को आप इजीली परफॉर्म कर सकते हो। और यहाँ पे गाइस आप प्रॉपर देखते हो कि a part of introducing a Pi creating sustainability, यहाँ पे आप देखो पूरे इस वाली वीडियो के अंदर बहुत सारी चीज़ों को Explain किया गया है।
Times more than you expected.
यहाँ पे आप स्टार्टिंग में एक बार चीज़ देखो तो यहाँ पे बहुत सारी ऐसी लोकेशंस हैं, ये जो फुटेजेस आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है वीडियो फुटेज आप जाके देख सकते हो। यहाँ पे जितने भी ये आपको दिखाई दे रहे हैं शॉप्स हैं, ये अलग अलग कंट्रीज़ के सारे रिकॉर्डेड डेटाज हैं जहाँ पे pi पेमेंट्स को एक्सेप्ट किया जा रहा है। और सिंपली आप इसको गूगल मैप के थ्रू देख सकते हो कहाँ कहाँ के डेस्टिनेशंस हैं, उसका आउटलेट कैसा है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देखने को मिलेगी। और क्या-क्या चीज़ों की पेमेंट्स, मतलब हर एक चीज़, हर एक रिलायबिलिटी ऑफ चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी, जैसा आप वीडियो के अंदर देख पा रहे हो। ओके एंड गाइज अब चलते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट की तरफ कि मैनेंट की डेट्स वगैरह का क्या है और कैसे आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। सो गाइज यहाँ पे साफ-साफ डेट्स का आ चुका है, जहाँ पे लिखा है please answer it's through new about of December twenty five the date of the open mainnet Pi in China, because the news is getting excited in my country and they says it can be transferable to Chinese bank according to the price when the mainnet is open. तो यहाँ पे गाइस साफ-साफ क्लियर किया गया है 25 दिसंबर एक ऐसी डेट है जहाँ पे ओपन किया जाएगा मैनेट, वो भी pi का चाइना के अंदर। और उसके साथ साथ जो भी आ, इस कंट्री का जो भी ट्रांसफरेबल अमाउंट होगा, जब मैनेट को ओपन किया जाएगा तो आपको जो प्राइस देखने को मिलेगा सिंपली आपके ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा बैंक के अंदर, वो भी किस बिहाफ पे, जिस कंट्री में आप रहते हो। जैसे इंडिया में रहते हो तो आपको इंडियन रुपीज़ के अंदर देखने को मिलेगा, चाइना में रहते हो चाइनीज़ के अंदर देखने को मिलेगा, जो भी उनका as a revenue of income जो भी होता है, ठीक है, करेंसी होती है, उसके बिहाफ पे उनको देखने को मिलेगा। तो 25 के आसपास एज अ चाइना के अंदर देखने को मिलेगा। और न्यू ईयर के आसपास, मतलब कि 1 जनवरी से 7 जनवरी के बीच में, स्टार्टिंग ऑफ एक मही, एक हफ्ते के अंदर, मतलब 1 से 7 के बीच में आपको इंडिया में देखने को मिलेगा। अभी सिर्फ 2-3 कंट्रीज़ आई हैं जिसमें कि चाइना को रिलीज़ किया गया है और इंडिया का पहले भी आ चुका है, जो कि प्रॉपर एक्सेप्टेशन जो बनाई जा रही है वो 1 तारीख से लेके 7-8 तारीख तक के बीच में है। मोस्टली 7 तारीख या 6 तारीख तक देखने को मिलेगा इंडिया के अंदर भी। जैसे ही एक बहुत बड़ी GOOD NEWS ये रहेगी, जैसे ही चाइना के अंदर रिलीज़ कर दिया जाएगा तो आपको आइडिया लग जाएगा कि चाइना के अंदर किस प्राइस में आया है। मान लो आपको पता चल जाएगा, हमें पता चल जाएगा कि चाइना के अंदर 1 pi का प्राइस क्या रहा, तो उससे हमें आइडिया लग जाएगा कि उसके वैल्यूएशन के बिहाफ पे इंडिया में क्या वैल्यूएशन है, तो उसके अराउंड हम गैस कर सकते हैं कि इंडिया में क्या प्राइस आता है। क्या पता टेन डॉलर्स हो, फिफ्टीन डॉलर्स हो, ट्वेंटी डॉलर्स हो, हंड्रेड डॉलर्स हो, कुछ भी प्राइस हो सकता है और हम इसमें अपनी कंट्री में कन्वर्ट करके भी देख सकते हैं। और उसके 2 हफ्ते बाद इंडिया के अंदर भी लॉन्च हो जाएगा। सो गाइस आज की वीडियो के अंदर यही था। I hope so आपको पसंद आई होगी। अभी तक वीडियो पे बने हुए हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, लाइक करने से हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है। एंड चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर देना। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।